हाइ फ्रैंज इस प्रफेसर कार्तिक थरिवधी वाचिंG में यूटुब चैनल आज हम चो देख रहे वह flooded type EO operator दिखते हैं तो flooded type EO operator क्या होता है तिस one of the type of EO operator और इसको पुरा-pura हम एक्स्प्लेन करेंगे यहां पर तो यहां पर मैंने drawing ड्रो करी हुए flooded type EO operator की ठीक है तो इसको सबसे पहले देखते हैं यह पहला है जो chamber आपको दीख रहा है this is float chamber this is accumulator और accumulator के साथ जुड़ा हुआ है पूरा का पूरा है यह अपना EO operator ठीक है फिर यह जो है वो compressor यहां से जो liquid refrigerant होगा जो vaporize होगा फिर हो कहां पर चला जाएगा इस सक्सा लाइंग के थ्रू compressor पर चला जाएगा ठीक है तो सबसे पहले यह liquid refrigerant कहां से आएगा तो liquid refrigerant आ रहा है receiver से ठीक है तो liquid refrigerant यहां पर रखा हुआ होता है float wall float wall क्यों होता है कि liquid refrigerant को maintain करने के लिए तो यह आपके द अचे तो दोनो चीजी woman लिकिविड अफिजेंट से भरा होगा यह पूरा आप देखारो liquid refrigerant से भरा होगा यह पूरा का पूरा liquid refrigerant यहां पर अगर यह liquid refrigerant का लेवल हमें अगLook float वाल लगाया हुआ होता है ठीक है तो अब देख रहे हो कि यहाँ पे liquid refrigerant है यहाँ पे आपको थोड़ा यह डोट पार्टिकल आपको वेपर दिख रहे है यह वेपर इसलिए रिख रहा है क्योंकि यह जो liquid refrigerant यहाँ पे आप इस expansion वाल के through आया हुआ है यह float वाल यहाँ पे रखा इसलिए है तो क्या होगा कि थोड़ा जो थोड़ा some of the liquid refrigerant will be vaporized that's why you can see the vapor over here ठीक है अब यह liquid refrigerant है उसका connected इस accumulator के साथ है तो यहाँ पे भी आप देख रहो है पूरा का पूरा आप जो देख रहे हो लिक्विड रखा हुआ है so these all are the liquid refrigerant और यह liquid refrigerant जो है वो gravity के through इस evo-porter के अंदर जाएगा तो evo-porter के अंदर आप देख रहो है पूरा liquid refrigerant बढ़ा हुआ है जैसे यह liquid refrigerant है वो evo-porter में के अंदर यह liquid refrigerant है जैसे वो heat absorb करेगा तो लिक्विट रेफिजेंट किसमे करनोट होगा वेपर में, तो यहाँ पर लिक्विट रेफिजेंट काम हो जाएगा, तो क्या होगा, तो यह 1 किलिमेटर में जो लिक्विट रेफिजेंट है, वो द्रोप ओ जाएगा यहां पर जो लिक्विट एंट का लेवल है, तो हि यहां से भी द्रोप हो जाएगा, तो फिर से वो लिक्विट एफ्लेंट आएगा और जब मैंटना नहीं होता है, तब तक फ्लोट ओ्रोफ हो जाएगा. और पुरा लिक्विड लेवर इस तरीके साम यहां पर मैंटेन रखते है So, क्या होगा कि at every time At every time, यह पुरा यह operator वो liquid refrigerant से ही भरा होगा जैसे यह थोड़ा vaporize होता है उतना तरंथी gravity से दूसरा liquid refrigerant महा पर आके जगा लेगा है So, it is always flooded This operator is always flooded with the liquid refrigerant That's why it's known as a flooded type of operator समझ महा रहा है So, this part को बोला जाता है accumulator Accumulator मैंने आपको बाता दिया This is a float chamber, this is float wall Now, आप यहां पर देखे अब यह जो liquid refrigerant है This is a liquid refrigerant, यहां पर वो यह लिग हो रहा होगा यहां पर आप देख रहे हो, थोड़ा liquid refrigerant बचा है और उसमें से जिसने heat absorb करी यह थोड़ा vapor में भी convert किया हो है So, this is a liquid plus vapor refrigerant का mixture ही यहां पर अब होगा क्या, कि जब यह बाह निकलेगा तो यहां पर क्या होगा यहां से जब यह बाह निकलेगा vapor refrigerant So, उसको क्या करेंगा यह compression line के थूँ compression में चला जाएगा लेकिन, हो सकता है कि vapor के अंदर थोड़ा liquid भी present हो तो यह यहां पर इस तरीका से जो लगा जाता है उसको बोला जाता है बेफल तो बेफल क्या करेगा कि vapor के साथ जो liquid particles भी जा रहे है उसको trap कर देगा तो वो क्या करेगा बेफल liquid particles को trap करेगा सिर्फ वेपर ही होगा वह कंप्रेसर के थ्रू जाएगा और लिक्विड पाइटिकल जो ट्रेफ हुआ है वह फिर से कहां पर आ जाएगा एक्कुमिलेटर के अंदर ठीक है तो बहुत ही सिंपल था यह अपुरेटर है